तो आप लोग कैसे हैं? कमेंट में आप लोग जरूर बताईएगा, इससे तो अच्छा राना चाहिए दोस्तों दोस्तों हम एक बात बताने वाले हैं, हमारा वीडियो पूरा आप लोग जरूर देखिएगा, छोड़िएगा मद बहुत दुख वालत बात हैं दोस्तों आदमी एक लड़का एक लड़की है उसकी और आदमी चारो आदमी नीचे सोये थे सब दोस्तों बारिस के मौसम चली रहा है समय कीरा उरा का वी डर थोड़ा है भाई नीचे सोने में बतो डर है चारो आदमी नीचे सोये थे दोस्तों रात में एक बजे पहले लड़की करो सा यहीं गर्दहिये में काट लिया दोस्तों एक दम यहीं पकाटा है दोस्तों उसके बाद उसकी मा को लड़का का भी तो सुना रहा है कि लड़का का हादास हो गया है लड़का को पता ना काटा है कि लड़का बहुस हो गया है दोस्तों कोई बड़ा बड़ा लड़का लड़ मा खतम हो गई रस्टे हस्पीटल पारोचे साइट तब ही खतम ही मा दोस्ते-ई पना मूट ज tätा माल चेंव होटी के लोगरिफे घ्जोड में तरह समीं स्कुल करिए अगल भगल का जो आने के साथ विद्द मार शोड़ तकशने आग और उस को डाक्टर यहां पवी स्विव लगा था सरकारी हस्पितल में साइद स्वाइद लगा था उसके बाह बोले डाक्टर कि आप लेकर डूशरा हस्पिटल चले जईये दोस्तों लेकर जा रहा था वेचारा हस्पिटल में पहुंचा त्यले उसकी पत्मी खतम हो गई दोस्तों इतना भीड लगा था इतना भीड के घर में तो ताला बन था कोवान था कि यहां पर रहेगा और का आदमी बचा था तो तीनों पुले कर चला गया फिर साब को जाम मुआ था तो ही आदमी जाजा देखकर आया था उसाब को तुप दिये थ पुलिस भी आई थी फोटो टो खीच कर ले गई है पुरा देखी है जितना लोग जा रहा था फोटो टो खीच रहा था दोस्तों दोस्तों यहीं पर दो तीन रूम की बाद से है घर उसका हम जा पर आते हैं दोस्तों यहीं क्या बात है दोस्तों यहीं बात है दोस्तों को बहुत भी लागा था, बहुत लोग देखने के लिए गये थे, हम लोग तो नहीं गये दोस्तों, बाकी सब कोई गये था, यहां के भी लोग इमकान मालकिन दे गये थी, जो आदमी जाता था तो फोटो खिच-खिच लाता था दोस्तों, यही बात है, इतना थोड़ा गरीब ह बात हुआ है, लोग के पूछे, मा बेटी दोनों खतम हो गये, जो ही दो रोटी बानानी खियाने वाली आदमी थी, वो भी खतम हो गया, अब देखिए भगवां करे कि लड़का भी बच जाए तो अच्छा ही है, भगवां करे कि बच जाए, बाप बेटा बचे हैं सब दो दोस्तों मेरा वीडियो पूरा आप लोग जरूर देखिएगा, कमेंट में जरूर बताएगा कि हमारा वीडियो आप लोग काईसा लग रहा है, दोस्तों वीडियो छोड़ियेगा, बहुत दूख वाला बात है दोस्तों, पूरा हमारा वीडियो आप लोग जरूर